चला गया चांद कहां आस्मा को छोड़ के लाटी के वा सिहुरे हमाते जिबा सिहुरे हमाते जिबा बलमा की जब राहा ना पाए मेरे संग आए की पग पग दीप जलाए हमारे साथ मोजूद है इसका चेहरा देख करके पहचान गया है कि वही सिंगर गुल्जार एहमद जी है जो काफी ट्रेंडिंग इस्टार बन चुके हैं हमेसा ट्रेंड में रहते हैं कोनों ऐसा चैनल नहीं है जिस चैनल पर इसका चैहरा आप नहीं देखे होंगे सैधिया ब सबसे पहले ताबर तोर न्यूज में सर आपकी श्वावत जी बहुत बहुत शक्रिया आप जो इतना बड़ा ट्रेंडिंग इस्टार बन चुके हैं सिंगिंग के माध्यम से बहुत सारा चैनल पर देखते हैं कि वहीं आपका वीडियो डलता है मीलियनों में भी उत जाता ह पसंद करते हैं और लगतार उसकी फरमाई से रहती हैं कि आप गाये और लोगों का दिल जीते तो इसी अंदाज में वहीं से लोग जानते हैं जिस्क जगाया मेरे अंदर मेरा सेया ओ पिया पिलाया साथ समंदर मेरा सेया दिल की बात बताना पाए है रबा इक दूझे को भुलाना पाए है रबा चला गया चांद कहां आस्मा को छोड़ के ढोंड रहे हैं सितारे दिल गया तोड़ के वह सच में क्यों नहीं इसके आवाज के लोग दिवाने होंगे क्योंकि इसके आवाज में जो मदूरता है जो मीठास है और आवाज नहीं और इस लिए तो आपको प्यार देते हैं तो इस परकार से जो आप वैरल हुए लोग आपको जानने लगे पहचानने लगे तो इसके बाद जो है कहीं न कहीं आपकी डिमांड तो बढ़ती होगी न मार्केट में देखिए मैं नॉर्मल समझता हूं मैं नक्षायर की रूप मे और मैं कोई डिमांड करता नहीं हूँ आप क्या डिमांड कीजेगा वैया जी यह महबबत है ओडियंस का मुझे बहुत दूर दूर तक बुलाता है और जाते हैं वहां जो जाते हैं तो आपके परती क्या प्यार रहता है वे लोग का यही समझे कि मैं सोच भी नहीं पाता ह मेरे संग आए कि पग पग दीप जलाए मेरी दोस्ती मेरा प्यार मेरी दोस्ती मेरा प्यार जीवन का यही है दस्तूर प्यार बिना अकेले मजबूर दोस्ती कुमानो तो सब दुख दूर कोई काहे ठोकर खाए मेरे संग आए कि पग पग दीप जलाए मेरी दोस्ती मेरा प्यार सैद आप जिस प्रकार से इनके उपर प्यार लुटाते हैं इनको जितना चाहते हैं तो उसी अंदाज में यह भी आपको प्यार करते हैं और वही प्यारवरा आपके लिए यह सौंग गाये हैं यह आपको कैसा लगता है क्या लगता है और इस सौंग के माध्यम से आपको क्या कहना चाहते हैं आप खुद ही कमेंट में जडूर बताइएगा अच्छा बहिए आपका वह जो आपका सौंग था वह सौंग थोड़ा सा बाबा दिला टीक वा सिहुरे हमाते जिबा सिहुरे हमाते जिबा बालम आ कैसे बालम आ कैसे ते जब रे छोटी नान दी हमार जिया डोले रे छोटी नान दी हमार जिया डोले रे छोटी नान दी सजन्वा कईसे सजन्वा कईसे ते जब रे चोटीना ने दी टीक वाटी को लिया जुम का पया लिया सगरो सिगार बाधूरा कोनो सुहा गिन के बन के पिया सिया पियावा के प्यार कर पूरा सि घरवा सबे ते जब रे चोटीना ने दी कहीं न कहीं सोंग को आप लोगोंने बहुत जादे प्यार दिया है और आज भी उस चैनल पर चल जायना बया पूरा आस्मान चू लेता है और बहुत बड़ा ट्रेंडिंग सॉंग है इनका यही और जानते हैं इस सॉंग को कही न कही अधिक से अधिक प्यार देता है तो आजकल महला लोग देती है उस महला के लिए आप क्या कहिएगा मैं हमेशा कोशिश करता हूँ कि मैं ऐसा सॉंग आओं ऐसा शेयर पढ़ू कि हर घर में हर माबहन इज़त से बैठके सुन पाए जी फैमिली सुन पाए पूरे फैमिली सुन पाए तो जो महला आपको इतना प्यार करती है इस सॉंग पे और आपको महला लोग कही न कहीं बहुत जादे प्यार देती है और यह जो सॉंग गाया है बहुत on के महला के दिल प्याप राज करने लगे हैं और उस महला के यां जी वह जितंने भी हमें देखते हैं और मां और बहुन के रूप में और यopes पख़़ार में आश्यरवाद दुआ करते रहें भी बिल्कुल के लिए इस परकाल से दुआ होनी वह जाहिए क्योंकि आप जो है जहां भी SPEAKिसे बीप वी परकार की घटना होती है तो हम सब भाइया इसुन जाते हैं उसकी हग और अधिकार के नहीं घलत यह हमारे audience इतना हमें चाहते ही हैं लेकिन जो सुनने को अगर कोई ऐसा वेक्ती होता है जो वो सोच लेते हैं कि यह popular होने के लिए यह पहुच जाता है हम अपना song को लेकर यह बिलकुल गलत बात है मुझे इतना शौक नहीं मैं बच्पन से गा रहा हूं बच्पन जो है मेरा यही दिल में हमेशा रहता है कि अगर मेरी आवाज से किसी का हिल्फ हो जाता है किसी की आवाज बन सकता हूं मैं तो जरूर मैं अपनी आवाज के माध्यम से वहां पहुचता हूं और मुझे बुलाया भी जाता है बहुत सारी जगए गुलर जी आई आई आप त बर्जेस बोलतानी के हो भाईया सुना हो सुना बर्जेस बोलतानी हमेशा सच दिखाई हमेशा सच दिखाई टावर तोर नियोज हाई के हो चाचा भूला नजयी हा बर्जेस बोलतानी बहुत बहुत दिल से धन्यवाद हमारे चैनल के लिए चोटा सा सौंग गाया और हमारे दर्सकों को इतना प्यार दिया इसके लिए आपको दिल से धन्यवाद लेकिन आप जो है आप लोग गुलजार भाई के बारे में क्या सोचते हैं आपकी विचारधारा क्या है कमेंट के तब तक के लिए देखते रहिए ताबर तोड़ न्यूई ताबर तोड़ अंदाज में जए